इसमें मैं आपके लिए जो मई महिने के ग्यारा मई से बीस मई के बीच के जो करंट अफेर्स के इसमें मोस्ट इंपोर्टेंट कोश्चन और बीचितने स्टेट पीस जांट उनके लिए बहुत ही महत्यपून कोश्चन है और इनके पूछे जाने की बहुत ज्यादा संभावना है तो आए वीडियो को सुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन नेम ओफ दी विकल इसमध्य पर्देश में एक विकल डिवलप किया गया उसका नाम पूछा गया है और विखिल क्या करेगा इन्वेस्टेटिंग पेसेंट्स विदाउट कॉन्टेक्ट बीना कॉन्टेक्ट के ही पेसेंट्स हैं जो मरीज हैं उनको इनिवस्टेगेट करेगा उनकी जाच करे तो इस विक्कल का नाम है संजिवनी, नेक्स्ट कोश्चन, विच स्टेट लोंच, कौन से स्टेट ने एक स्कोलर्शिप जो स्कोलर्शीप पोर्टल है, वो लोंच किया गया है, उसकी एक स्कीम है, मुख्यमंत्री, यूवा, यूगा, योग, योजना, इस स्कीम के तहत, उस में भीैस नेक्स्ट विच और्गेनाइजेशन कौन सा और्गेनाइजेशन है जिस ने परिपेर आंगेड त रिर्ट्व मुंद किव अव फैंडियरी य पूरगे चुनुलालविस्ट फॉर मैं नाम पोर फॉरेंचे व्लामा झींथ, बिच्री टर्गरायत है कोई। लाइए 533 में हुई थी और यह क्या करता है to promote technology technologies को promote करता है अलग-अलग national georastria research और development institute से उन्दर उनमें यह technologies को promote करता है next which institution signed M.O.U. with choir board कौन से institute ने जो है choir board के साथ memorandum sign किया है जो कि क्या setup करेगा to set up a center of excellence तो यह किया है IIT मदरास नहीं याद रखेंगे जो choir bond है वो एक जो statutory body है government of India के एंडर जो कि किस act के तहत जिसका जो स्थापना की गई वो choir industry act 1953 के एंडर में की गई और यह क्या करता है promotion and development of choir क्या होता जो coconut fiber होता है उसकी industry का यह promotion और development करता है पूरे इंडिया में next which organization has responsibility of testing and certification of PPE kits जो PPE है kits है जो कि जिनको personal protective equipment kits बोलते हैं उनकी जो testing और certification उनको पर्मानित करने की responsibility कौन से organization की है तो यह याद रखेंगे इसका नाम यह है INMAS जिसकी full form है institute of nuclear medicine and allied sciences और यह laboratory है DRDO की जो हमारा defense का organization है DRDO की full form है defense research development organization जो की यह laboratory है नई दिल्ली में यह शितीत है next which country signed agreement to export coal to India कौन से country ने जो इंडिया में coal को export करने कोले को export करने के लिए agreement sign किया गया तो याद रखेंगे यह फिलाल ही रसिया ने sign किया है रसिया की capital Moscow है और प्रेजेंट में जो वहां के प्रेजिडेंट है वो है व्लादुमीर पुतीन next world red cross day is observed on पूछा गया है world red cross day कौन से date पे अबजोर किया जाता तो date याड रखेंगे यह 8 मई को मनाया जाता है और 8 मई को यह जो birth anniversary है henry dunant जो एक scientist हुए है henry dunant उनकी birth anniversary होती है 8 मई को क्योंकि उन्होंने जो यह international committee of red cross थी उसके यह founder थे इसलिए उनकी birth anniversary पे 8 मई को मनाया जाता है next which country launched किसने कौन country है कौन से country ने जो long march 535 भी नाम का rocket launch किया है तो याद रखेंगे चाइना ने launch किया है next which state recently suspended labor launch for 3 years कौन सा state है जिसने जो current में labor launch है जो उनको 3 साल के लिए suspend कर दिया गया और किस चीज के लिए for attracting investors and to revive economy जो coronavirus से उनकी economy तैस नैस होई है उसको दुबारे से revive करने के लिए और दूसरे जो investors हैं for countries के उनको attract करने के लिए तो यह किया है UP उत्तरपरदेश ने next theme of world thalasmia day 2020 जो 2020 का जो world thalasmia day है उसका theme पूछा गया है तो इसका theme याद रखेंगे a dawning sorry a dawning for a new area for thalasmia और यह world thalasmia day है जो वो 8 मई को मनाया जाता है next which company launch solar energy running mobile self collection कौन सी ऐसी company है जिसने जो solar energy से चलने वाला जो mobile self collection launch किया है तो company का नाम याद रखेंगे selco solar light private limited और यह बैंगलोरो में based company है और यह 1904 में बनाई गई थी next which company signed agreement with tata consumer products to send essential goods to people कौन सी ऐसी company है जिसने टाटा consumer products के साथ जो है जो जरूरी समान है जरूरी वस्तुए है उनको लोगों तक पहुचाने का agreement sign किया है तो यह company है जो मेटो और जो मेटो एक इंडियान restaurant aggregator है और जो food delivery startup है और इसकी जो है founder है वो दिपिंदर गोईल एंड पंकर चड़ा जी है और इसको 2008 में बनाया गया था next which state made 100 crore rupees fund to help startups पूचा गया है कौन सा state है जिसने 100 crore rupees का एक fund बनाया है जो startups है उनको help करने के लिए तो यह क्या है गुजरात ने गुजरात के cm है जो वो विजय रुपानी जी है और governor वो है अचारिय देवर्थ जी next which company signed agreement with defense ministry for modernization of Indian Air Force 37 air regions उचा गया है कौन सी company है जिसने agreement sign किया गया है defense ministry के साथ किस चीज के लिए यह जो Indian Air Force के 37 regions है उसके modernization के लिए तो यह company का नाम है Tata Power S.E.D. और जो S.E.D. की full form है वो इसका strategic engineering division ओके याद रखेंगे Tata Power strategic engineering division next who chaired जी first virtual executive council of manohar parical defense study and analysis institute जो manohar parical defense study and analysis institute है उसका सबसे पहला जो first virtual executive council हुई उसकी बैठक हुई उसका chairman कून था उसको किसने चेर की तो नाम याद रखेंगे defense minister है हमारे इंडिया के करेंट में राजनात सिंग उन्होंने ये चेर की next which department of Indian government started animal husbandry start-up grant challenge कौन सा department है Indian government का जिसने animal husbandry start-up grant channel sorry challenge जो सुरू किया है तो ये किया है ये department है animal husbandry and dairy department और ये ministry of agriculture के अंडर आता है और current जो agriculture minister है वो नरेंदर सिंग तोमर जी है next which state government launch प्रवासी राहत मित्रा app कौन स्टेट गवर्मेंट ने प्रवासी राहत मित्रा नाम की app launch किया है तो ये किया यूपी ने और ये किसलिए किया है ये किया है for migrant workers of state जो migrant workers है सर्मिक है जो दूसरे state से जो lockdown के अंदर जो दूसरे state से यहाँ पे return हुए यानि वापस आया है उनके लिए ये क्या करेगी sorry ये जो app develop की गई है वो state का जो revenue department है जो यूपी का revenue department है और उसके साथ में किसके साथ मिलके United Nations development program जो UNDP बोलते हैं इन दोनों ने मिलके ये app launch किया है शुरू किया है which organization will be responsible for development of monoclonal antibody for covid-19 जो covid-19 है coronavirus है उसके लिए जो monoclonal antibody त्यार करने की जो responsibility है वो कौन से organization लेगा ओके तो यह है भार्त biotech international limited next theme of world migratory bird day 2020 जो 2020 का world migratory bird day मनाया गया उसका theme पुछा गया तो इसका theme याद रखेंगे birds connect over world और जो world migratory bird day है वो 9 माई को मनाया जाता है next which organization helped icmr in sending covid-19 test kits up to 2000 sorry 200 laboratories in यह sorry यह दी है टी एची दी whole India पूछा गया है ऐसा कौन सा organization है जिसने जो icmr है Indian council of medical research उसकी help की है कि चीज में जो covid-19 की test kits है वो 200 से ज्यादा जो इंडिया में lab है उन में भेजने में help किया है तो यह है इंडिया पोस्ट इसने help की है icmr की which country declared once in a generation plan in investment in the transportation sector ऐसा कौन सा देश है जिसने current में once in a generation नाम का एक plan sorry plan शुरू किया है किस चीज के लिए यह जो इसका prevent sector है transportation section सेक्टर है उसमें investment के लिए तो यह देश है built-in current में जो PM है बिल्टेइन के वो है बोरिस जोंसन next which state government launched प्रानवायू program कौन से state government ने प्रानवायू नाम का program launch किया है तो यह किया है करनाटका ने यह बैंगलोरियू में किया है और यह किया गया है जो यह बैंगलोरियू city corporation है उसके द्वारा किया गया है किस चीज के लिए to create to create awareness on the need of self examines the respiratory health of बैंगलोरियू जो बैंगलोरियू के लोग है उनकी जो awareness बढ़ाने के लिए कि वो अपनी health के परती aware हो जाए next which country is not included in the help under mission सागर पूछा गया है इसा कौन सा country है जो सागर जो mission है हमारा उसके अंडर help के लिए उसके जो एड हम provide कर रहे हैं countries को उसके अंडर वो सामिल नहीं किया गया है तो यह याद रखेंगे अंसर बुरुनदी जो बुरुनदी देश है वो सामिल नहीं है देखिए जो सागर mission है उसके तहत क्या किया गया है जो इंडिया का नैवल सीफ है INS केसरी वो यहाँ से पांच जो island nation है वहाँ के लिए कुछ समान लेके गया है और यह देश कौन से हैं माल्दिव्स, मौरिशियस, सेसल्स, मेडगास्कर और कॉमोरोस और यह समान क्या लेके गया है कुछ food items या फिर covid-19 related medicines है जो as secure related tablets है या फिर कुछ special ayurvedic medicines है या फिर medical assistance के लिए कुछ और equipment है यह सब लेके यह हमारा ship गया है और जो यह program launch किया गया यह ministry of defense, ministry of external affairs और काफी दूसरी अजैंसी है इन्होंने मिलके यह launch किया है मिशन सागर next which organization released global energy review report 2020 पुछा गया 2020 की जो global energy review report है कौन से organization ने release की है तो उसका नाम है IEA International Energy Agency और यह IEA है जो वो Paris में based है एक autonomous international organization है इसकी जो स्थापना की गई वो 1974 में की गई थी under the framework of OECD जो OECD है organization for economic cooperation and development उसके अंडर में यह की गई इसकी स्थापना next सेखतकर समीती is related to which sector जो सेखतकर समीती है वो कौन से sector से related समीती है तो यह है improvement in armed forces expenditure इस से related यह समीती है जो सेखतकर report है वो defense minister की सबसे पहली जो lockdown के अंडर जो report है business order से related वो पहली report है सेखतकर report और जो सेखतकर committee जो बनाई गई थी वो जो हमारे former defense minister से मनोहर पारिकर उन्होंने बनाई थी और इस समीती ने अपनी report 2016 में submit की थी next for availability of Russian to all needy tribes के सभी जो जो tribal है जो tribes के लोग हैं उनको राशन available हो इसके लिए Trifad ने sign किया है agreement किसके साथ तो यह किया है Trifad ने Art of Living Foundation के साथ और Trifad की full form है Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India जो 1987 में बनाई गई थी वो ministry of welfare के दुआरा जो government of India की एक ministry है और जो Art of Living Foundation है यह एक NGO है non-government organization है जो 1980 में बना गया रवी संकर जी के दुआरा Next which organization signed on project with India for preparation of COVID-19 emergency response and health system कौन सा organization है जिसने इंडिया के साथ एक project signed किया है किस चीज के लिए जो COVID-19 emergency response and health system है उसको त्यार करने के लिए तो यह organization है AIIB Asian Infrastructure Investment Bank इसका headquarter है जो bank का यह बीजिंग चाइना में है और यह 2016 में बना गया था Next which institute constructed energy efficient photo detector पूछा गया कौन से institute ने organization ने energy efficient photo detector अभी बनाए है तो इसका नाम है JNCASR जिसकी full form है जवारलाल Nehru Center for advanced scientific research और यह science and technology का department है जो इंडिया का government of India का उसके under में आता है Next which athletic sorry world athletics day 2020 is celebrated on पूछा गया है जो world athletics sorry athletics day है वो कब मनाया जाता है तो यह 7 मही को और सबसे पहला जो world athletics day मना गया वो 1964 में मना गया था Next which institute developed first indigenous antibody based test kit पूछा गया जो हमारा देश का जो सब देशी सबसे पहला antibody based test kit है वो कौन से institute ने संस्थान ने बनाया तो उसका नाम याद रखेंगे वो है NIV पूने NIV stands for National Institute of Virology जो इंडिया का जो विरोलोजी से रिलेटेड रिसर्च इंस्टिचूट है और इसकी स्थापना 1902 में हुई थी तब इसका नाम VRC था Virus Research Center इसको 1978 में फिर से नाम चेंज गया इसको नेशनल इंस्टिचूट ओफ विरोलोजी एन आईवी नेक्स्ट इंडिया इस लार्जेस्ट थर्मल पावर प्लांट इस पूछा गया है इंडिया में सबसे बड़ा जो थर्मल पावर प्लांट है वो कहां पे है कौन सा है तो उसका नाम याद रखेंगे एंटी पीसी विंद्या चल ओके और यह सिंग्रोली डिश्टी का जो मध्य प्रदेश का वहां पर है और इसकी जो कैपेस्टी है वो 4760 मेगावाट है और यह कोल बेस्ट पावर प्लांट है और इसको प्रेट करती है जो कंपनी वो है एंटी पीसी जो एक पुब्लिक सेक् की दिवस है उसका थीम क्या है 2020 का तो इसका थीम याद रखेंगे यह है रिस्टार्ट और रिस्टार्ट की फुल फॉम है रिबूटिंग दी एकोनोमी थ्रो साइंस टेकनोलोजी एंड रिसर्च ट्रांसलेशन और जो नेशनल टेकनोलोजी डे है वो 11 मही को मनाया जाता है और यह इसको हम किस चीज की याद में मनाते हैं यह मनाते हैं जो हमारा पोखरण में नुकलियर टेस्ट किया था 1908 में उसकी यह anniversary होती है इस दिन next which organization developed DRUVS sanitizer to sanitize phones कौन का कौन सा संक्थन है जिसने DRUVS नाम के sanitizer developed किये हैं जो phones को phone होते हैं जो mobile phones या दूसरे phones उनको sanitize करता है तो इसका नाम है organization का RCI Research Center इमारत और यह हैदराबाद बेस्ट organization है जो की एक DRD यो का पार्ट है defense research development organization और DRUVS की full form है defense research ultra wallet sanitizer और यह sanitize करता है mobile phones को, laptops को, iPods को, currency notes को, चलांस को, papers को और जो इससे related चीजे होती है next which ministry gave permission to establish a super computer in NIT तिरुचिरापली तमिलाडू जो NIT तिरुचिरापली तमिलाडू है उसमें एक super computer establish करने की जो permission है वो कौन सी ministry ने दी तो याद रखेंगे नाम यह ministry है science and technology ministry यह ministry 1911 में बनाए गई थी इसके जो current ministry है हो दोक्टर हर्सवर्दन जी है और दोक्टर हर्सवर्दन जी है जो minister of health and family welfare भी है और minister of earth sciences भी है next which country won online nations cup तो nations cup हुआ chess का tournament है chess का cup है के इसके पूछा गया कौन से देश ने जीता देखें यह जीता है चाइना ने और यह current में भी 5 से 11 माई के बीच हुआ था next the author of book finding freedom is पूछा गया जो finding freedom नाम की book है उसके author कौन है उसके लेखक कौन है तो नाम याद रखेंगे omid scoby and caroline durand इन्होंने मिलके यह book लिखी है और इस book में जो यह है book biography है यह built-in के prince harry है और उनकी wife है megan merkel उनकी यह biography है next recently who has been appointed vice president of engineering department of google cloud जो google cloud का engineering department है तो current में उसके vice president किनको appoint किया गया तो यह नाम याद रखेंगे अनिल भंसाली और यह जो है पहले microsoft में काम कर चुके हैं वहां पर यह जो microsoft का azure cloud division है उसके corporate vice president रहे है next name of the chairman of committee established by tamiladu to improve its fiscal conditions जो राजकोशी है fiscal जो सितिती है tamiladu की उसको improve करने के लिए जो committee बनाएगी उसके chairman का नाम पूछा गया तो यह tamiladu state की committee के chairman है सी रंगा राजन जी और जो यह हमारे former RBI governor रह चुके है और यह committee जो बनाई गई है यह क्या करेगी examine करेगी examine करेगी यह क्या friction करेगी जो fiscal challenges है जो की state covid-19 के under में जो challenge कर रहा है जो state यह conditions जो fiscal challenges जो face कर रहा है इस pandemic में उनको और उनको से जो improve करने के लिए इस position को जो जो wage है उनको यह बताएगे sorry next which ministry started सुरक्षा store initiative पुछा गया सुरक्षा store के नाम से एक initiative पहल शुरू की गई है वो कौन सी ministry के दुबारा शुरू की गई है तो याद रखेंगे ministry consumer affairs food and public distribution ministry और इसके लिए इसने दो start-ups के साथ partnership की गई है उनके नाम है safe job and sickify और यह जो initiative है यह यूज क्या यह यूज करेगा टेकनोलोजी को टू प्रेवेंट spread of COVID-19 at the local किरियना store level जो local किरियना के stores है उस पर जो spread को रोकना जो coronavirus को फैलने से रोकने के लिए टेकनोलोजी को यूज करेगा यह इनिसिटिव और जो हमारे मिनिश्टर है इस मिनिस्टरी के वह राम विला स्पासवान next विच्पमिनिस्ट्री ओंड चैंपियन्स पॉर्टल पूछा गया ड्राइवन कंट्रोल रूम कम मेनेजमेंट इन्फोरमेशन सिस्टम और चेम्पियन्स की फुल फॉर्म है क्रियेशन एंड हार्मोनियस एप्लिकेशन ओफ मोडरन प्रोसेशीज फोर इन्क्रीजिंग दी आउटपूट एंड नेशनल स्ट्रेंथ जिसके अंडर में वो फार्मर्स को इंस्ट्रक्शन देगा उसके क्रोप कल्टिवेशन से रिलेटिड जो फसलों की कल्टिवेशन से रिलेटिड तो ये स्टेट है तिलंगाना तिलंगाना की कैपिटल हैदराबाद है वहां के करंट सीम है के चंदर से खर रहा हूँ और गवर्नर है वो है तमीली साही सुंदरा राजन जी नेक्स्ट, Finance Ministry गेव हाव मच क्रोड रूपीज असिस्टेंस तू फार्मस तरो नबाड जो नबाड हमारा नेशनल बेंक है उसके थरू जो फाइनस मिनिस्ट्री ने किसानों को कितने रूपीज का असिस्टेंस दिया है कितने क्रोड रूपीज का तो याद रखेंगे ये दि quarter Mumbai में है इसका जो current मेनबाड के chairman हो है अर्श कुमार भनवाला next who was the Indian representative in the virtual meeting of foreign ministers of SEO जो SEO जो organization है उसकी जो foreign ministers की बैठक हुई उसमें इंडिया का representative कौन धार ये virtual meeting थी तो ये थे मारे foreign minister S. जैशंकरजी और जो SEO है वो है संगाई corporation organization 2001 में बनाया गया था संगाई चाइना में इसका headquarter Beijing चाइना में है और जो इंडिया और पाकिस्तान है इसके member 2017 में बने थे union government has targeted which date for providing piped water to every family in J&K under Jal Jeevan mission उचा गया जो हमारी union government है उसने कौन्स डेट को sorry कौन्स डेट को target रखा है किस चीज के लिए जो Jammu and Kashmir का जो हर एक family तक जो null का water piped water पहुँच जाए ये एक जल एंड जो जल जीवन mission के ताहित किया गया तो ये date है जो targeted date हुआ है December 2022 जो जल जीवन mission है वो ministry of जल सकती के end रहाता है और जल ministry of जल सकती है जो current minister है हो है गजेंदर सिंग सिखावत next रिसेंटली गोवा government will develop which technique for tourist जो tourist लोग है उनके लिए गोवा government कौन सी technique develop करेगी recently तो उसका नाम है SOP standard operating procedure next how many states of India have banned speeding on the public places to prevent the spreading of covid-19 virus पूछा गया है इंडिया के कितने states ने जो speeding जो हम धूखते है उसको public places पे ban कर दिया है तो कितने states ने किया ये तो ये किया है 28 states यानि सभी states ने ये ban कर दिया है next next year 2020 FIFA under 17 women world cup will be held in पूछा गया जो अगले साल 2021 में होगा ये postpone कर दिया है जो 2020 का FIFA under 17 women world cup वो कहां पे होगा तो इसकी venue है इंडिया और ये सात्वाँ addition होगा इस कप का ये कप 2008 में start होगा था recently health ministry want to do which survey in selected districts कुछा गया है current में जो health ministry है इंडिया की वो कौन सा survey करना चाते है कुछ selected districts में तो इस survey का नाम है sero survey sero survey क्या होता है इसमें testing of blood serum of a group of individuals कुछ जो individuals का group है उनकी blood serum की testing होगी किस चीज के लिए two monitor trends in the prevalence of no one coronavirus जो अभी coronavirus की विमारी है उससे related उसके symptoms को देखने के लिए coronavirus का दूसरा नाम SARS-CoV-2 है यह भी याद रखेंगे यह district level पे यह survey किया जाएगा next which organization developed first indigenous antibody sorry antibody है detection kit for covid-19 पुचा गया कौन सा organization है जिसने सबसे पहली हमारी indigenous सवदेशी जो भारत में बनाई गई है antibody detection kit covid-19 के लिए तो वह organization है ICMR Indian Council of Medical Research और जो यह ICMR आता है यह ministry of health and family affair के अंडर आता है इसका headquarter नियोदेली में है ICMR की स्ताफना 1911 में की गी तब इसका नाम IRFA था Indian Research Fund Association उसके बाद ICMR जो इसका नाम रखा गया वो 1949 में रखा गया ICMR के जो current secretary और director general है उनका नाम ड़क्टर बलराम भारगवा है next which organization participated with जारकंड to provide online education to children पुछा गया है वह कौन सा संक्थन है जिसने जारकंड के साथ partnership की है जो children है बच्चे है उनको online education provide करने के लिए तो उसका नाम है दूरदर्शन जो एक public service provider है sorry public service broadcaster channel है जो government of India का दूरदर्शन की स्थापना 1969 में की गई थी इसका headquarter नियो देली में है और इसकी owner जो company हो है परसार भारती जो एक public sector की company है इंडिया की इसका motto है motto होता है एक आधर्स sentence एक आधर्स वाक्या होता है जो हो है सत्यम सिवं सुन्द रहा है next which organization operates अटल pension योजना पुछा गया जो अटल pension योजना नाम की scheme है उसको कौन सा संक्टन जो operate करता है तो इसका नाम है pension fund regulatory and development authority PFRDA और यह PFRDA दो जार तीन में बना गया इसका headquarter न्यू देल्ली में है next which report sorry which airport is awarded by Skytrax as best airport of the world उचागा Skytrax के दुआरा कौन से airport को world का best airport माना गया है तो यह नाम याद रखेंगे है चांगी airport जो Singapore में है और यह लगातार आठवी बार best airport बना है जो की 2020 के world airport awards वे थे उनमें यह award मिला है इसको Skytrax जो है यह एक UK based consultancy company है जो की जो जो airlines है और airport है उनके review से उनके service related जो review और ranking है उससे related यह website को चलाती है company next what is the name of mobile testing laboratory developed by DFRL जो DFL sorry DFRL के द्वारा जो mobile testing lab बनाई गई है उसका नाम पूछा गया तो इसका नाम है परक और DFRL है उसकी full form है defense food research laboratory जो DRDO की एक laboratory है इसकी स्थापना 1961 में की गई जो की मैसूर करनाटका में सितित है next first Indian to win fed cup heart award जो पहली इंडियन कौन है जो जन्होंने fed cup heart award जीता है तो उनका नाम है सानिया मिर्जा जो एक tennis player है और उन्होंने ये price money जो है cms relief fund में जमा कर दिया recently which product of the Tamiladu got GI tag current में पूछा गया Tamiladu का कौन सा product है जिसको GI tag मिला है तो याद रखेंगे यह है याद रखेंगे इसका नाम तंजावूर नेति works जिसको PEAT works में बोलते हैं जो GI है उसका जानते हैं क्या है जो geographical indication बोलते हैं GI को यह एक tag है जो एक तरह का sign या name है किसी चीज का जो की अलग-अलग products पर यूज होता है किस चीज के लिए कि वो किसी एक specific geographical location या origin से पैदा हुआ है यानि किसी उस place की यह natural जो habitat होता है उस product का उसकी यह एक निशानी है या symbol होता है who is appointed new chairman of cbsc पुछा गया current में जो cbsc के नई chair बनाए गए कौन है हो तो उनका नाम याद रखेंगे वो है Manoj Ahuja और इन्होंने जो replace किया है जो पहले इसकी chairman थी वो थी अनीता करवाल जी cbsc stands for central board of secondary education इसकी इस्ताफना 1962 में हुई और यह ministry of hrd human resource development के अंडर आता है next which state in India has list infant mortality rate उच्छा गया जो IMR rate है वो सबसे कम कौन से state में है इंडिया में तो यह याद रखेंगे एक केरला में है जो IMR rate होता है यह क्या नापता है यह major करता है जो number of deaths sorry number of deaths of children जो एक साल से कम एज के बच्चे हैं उनकी deaths को major करता है पर थाउजन लाइव बर्थ जो सो बर्थ हुए हैं उनके comparison में विच कंपनी डिवलप्ड इंडिया जो फर्स्ट पीपी किट सीम सीलिंग मसीन के सीम होता है जो जो होता है जो किट सोते हैं हमारी पीपी क में पर्शनल प्रोटेक्टि इंडिया की कौन सि कंपणी ने के लिए इस इस नाम है Mac Power CNC जो की राजकोर्ट गुजरात बेस्ट कंपनी है और यह जो डिवाइस है यह क्या करेगी जो प्रोटेक्टिव जो पीपी किट्स होती है हमारी पर्सनल प्रोटेक्टिव किट्स उनके जो सीम होता है जो उनके जोड होता हुआ पे थोड़ी वो छेद होते हैं तो उनको सीलने का यह काम करेगी ताकि वहाँ से वाइरस गुस नसके और पर्संस को जो है इंफेक्ट ना कर सके पुछा गया है कौन सी स्टेट का नाम है वैस्ट बंगाल और यह जो स्कीम है यह जो जनेट करेगी इंकम एक्टिविटीज इन होटी कल्चर एंड पिसी कल्चर सेक्टर्स के जो बागवानी और जो मतश्य पालन का जो सेक्टर है उसमें यह इंकम जनेट करेगी जो करेंट हैं वेस्ट बंगाल के सीम है वो ममता बनर जी जी है और गवर्नर है वो जगदीब धनकर जी रिसेंटली वो पार्टिस्पेटेट फ्रोम इंडिया इन 32nd Commonwealth Health Ministers Meeting थ्रोव वीडियो कॉनफरेंस हुजा गया जो रिसेंट में जो 32ी Commonwealth Health Ministers की बैठक हुई है जो की वीडियो कॉनफरेंस के थ्रोव हुई है उसमें इंडिया की तरब से किसने पार्टिस्पेट किया तो Coordinated Commonwealth COVID-19 response next who got the 2020 Vice Admiral GM Hiranandani Memorial Royal Trophy उचा गया है जो GM Hiranandani Memorial Trophy है वो 2020 के लिए किसको मिली तो याद नाम शोरी नाम याद रखेंगे इनका Lieutenant Commander Akshay Kumar और जो Award Ceremony हुई है यह हुई है Maritime Warfare Center Kochi Kerala में यह Trophy जो है स्टार्ट की गी थी 2013 में For Officers Performing Best in Tactics During Year-Long Warfare Specialization Course जो Specialization Course होता है वारफेर का उसमें जो Officers जो है Top में आते हैं उनको यह Award दिया जाता है 2013 में स्टार्ट हुआ वाट इस दी नेम ओफ दी एक्टर उस एक्टर का नाम क्या है जो कि MTV का एक सो था जिसका नाम था Splits Villa उससे यह popular हुए थे और उनका जो है current में वो died और died recently उनकी जो current में अभी मृत्य हो गई तो इन एक्टर का नाम याद रखेंगे साई गुंडेवार और इनकी मृत्यू 10 मही 2020 को भी current में ही Los Angeles जो LA USA में हुई है Next in August 2020, August 2020 में who will retire from the post of DG Director General of WTO World Trade Organization पुछा गया अभी current में जो August 2020 का महिना आएगा 2020 का उसमें WTO के Director General की post से कौन retire होगे तो current जो डिरेक्टर है रोबर्टो अजेवेदो जो की ब्राजिल से विलोंग करते हैं WTO की स्थापना उननी सो पचाणों में हुई और इसका headquarter याद रखेंगे जिनेवा स्विटेजर लेंड में है और इसकी स्थापना जो हुई थी इसने एक इससे पहले organization का GET के नाम से उसको replace किया था इसने जो की 1940 में बना था GET की full form है General Agreement on Tariffs and Trade next World Bank gave how much amount to India for its COVID-19 social protection response program पुछा गया है जो World Bank है विश्वे Bank है उसने इंडिया को इसके COVID-19 social protection response program के लिए कितनी amount दी है तो ये याद रखेंगे ये US dollar 1 billion जो 1 billion US dollar World Bank का दूसरा नम IBRD है जिसकी full form है International Bank for Reconstruction and Development और ये 1944 में बना गया था इसका headquarters वासिंग्टन DC में है Which organization will release its report World Economic Situation Prospects WESP up to middle of 2020 पुजा गया कौन सा organization है जो अपनी report जिसका नाम है WESP report इसको 2020 के middle तक publish करेगा तो इसका नाम है UN United Nations ये एक intergovernmental जो international level का organization है इसकी स्थावना 24 अक्तवर 1945 को भी इसका headquarters जो है ये नियोर्क में है और जो प्रेजेंट सिक्रेटरी जनरल है आरी पीएफ गौर्मेंट ऑफ इंडिया ने जो आरी पीएफ नाम का जो और्गिनाजेशन बना है तो पुछा गया आरी पीएफ की development authority के अंदर की गई के अंडर की गई स्वरी और इसकी जो बोलते हैं सोट में अपेड़ा एपीए डी ए to prevent spreading of coronavirus, which state used अभी नोब अभियान methods by KVIC purters जो KVIC purters हैं उनके दिवारा जो अभी नोब अभियान मेथड़ अपना जाते हैं तो कोन से स्टेट ने ये methods फॉलो किये हैं जो करोना वियरिस के को फैलने से रोकने के लिए तो ये स्टेट का नाम है राजस्थान इसमें क्या क्या है ये पोटर्स है जो वहा कि उन्होंने अपने जो उनके पोट्स है जो बरतन बनाते हूं मिट्टी के उन पे अलग-लग जो कोरोना वारेस से बचने के मैसेजी लिख दिये हैं और ये पर्टिकुलरी पीचर्स जो बोड़े होते हैं उन पे लिखे गए हैं के वी आईसी की फुलफो में खादी विलेज इंडस्टेज कमिशन ये एक स्टेट्री बोड़ी है जो की उन्हीं सो स्तावन में बनाई गई थी और मिनिस्ट्री है जिसके अंडर याति उसका नाम है MSME माइक्रो स्मोल एंड मेडि स्टेट्री इंटरेज मिनिस्ट्रे इस्ट्री इस्ट्रिकाट विट विल्स ट्विलंट्री राजी ईव गङन्धी किसान याई योजना कॉन सा स्टेट्रेट है जो अभी कर्शक करेगर तो नाम याद राखेंगे ये हैफ 26 गर्ड ओके और ये लूंच करेगा इस योजना को राजिय उगांदी का जो मार्टी ड्रॉम जो उनका सहीदी दिवस है 21 मही को तब ये इसको लॉंच करेगा और ये स्कीम है जो योजना है ये इनक्रेज करेगी production of crops and to provide farmers the fair value of their produce यानी जो production करते हैं उनकी crops के production को इनक्रेज करने के लिए और farmers को जो अपनी produce का अपनी उपज़ का सही चीमत मिले उसके लिए जो चतिशगट की capital है वो राइपूर है वहाँ के CM भुपेश भागेल जी है और जो current governor है वो है अनुसुया ओईके जी Which ministry launched goal program पूछा गया कौन सी ministry है जिसने goal नाम का program launch किया है तो ये नाम याद रखेंगे tribal affairs ministry और जो current tribal affairs ministry है हो है सिरी अर्जुन मुंदा जी और जो goal की full form है हुआ going online as leaders ये digital skilling को improve करने का एक method है एक program है जो tribal youth में इसको improve करेगा और ये जो initiative है ये शुरू किया गया जो facebook इंडिया है और ministry of tribal affairs है इनके द्वारा मिल कर किया गया ये शुरू first coast guard offshore patrol vessel of India कुछा गया जो हमारी इंडिया की सबसे पहली coast guard offshore offshore patrol vessel है उसका नाम बताइए तो इसका नाम है ICGS state जो ICGS की full home है Indian coast guard state का मतलब होता है alert होना और ये design की गई है ये गोवा से प्याइड लिमिटेड जी एसल में ये design और built की गई है which institute developed injectable silk fibrone based hydrogel पुजा क्या कौन सा संक्थन है संस्थान है जिसने injectable silk fibrone based hydrogel बनाए है विक्सित किये हैं तो इसका institute का नाम है JNCASR जिसकी full form है जवारलाल नहरू center for advanced scientific research और ये department of science and technology के अंडर में आता है और ये hydrogel है इसका काम क्या है ये है for sustained insulin delivery in diabetic patients जो diabetic patient होते हैं सुगर के मरीज होते हैं उनमें insulin की delivery करेगा ये geographical indication GI tag है जो वो current में मिला है सोहराई खोवार printing को तो पुछा गया कौन से state से related है painting तो इसका अंसर याद रखेंगे ये है जारकंड से related ये क्या है basically एक traditional और ritualistic mural art painting है जो mural होता है जो भित्ती चितर जो दिवारों पे जो चितर बनाई जाते हैं और इसको जो local woman होती है mainly जो हजारी बाग district है जारकंड में उसकी women's है mainly वो local woman इसको practice करती है और ये कब होता है ये mainly local harvest का season या फिर marriage season पे ये painting बनाई जाती है जो GI tag है geographical indication tag की जो registry का office है headquarter है उसका जो इसको GI tag को देता हो chain में है headquarter which state UT started समगरा सिक्षा कार्यकरम कौन से state या UT ने जो समगरा सिक्षा कार्यकरम नाम का जो योजना है वो शुरू की है तो याद रखेंगे जम्मू एंड कस्मीर ने की है current जो जम्मू एंड कस्मीर और लदाग जो UT बनाई गई है जो JNK के lieutenant governor है वो है ग्रीश चंदर मूर्मू जी सी मूर्मू और जो लदाग ट्योटी है उसके lieutenant governor है रादा क्रिशन माथूर आरके माथूर पूछा गया जो सिक्किम स्टेट का statehood day है वो कौन सी date पे celebrate किया जाता है तो यह किया जाता 16 मई 16 मई 1975 को सिक्किम जो है भारत का 22 वा राज्य बना था सिक्किम की capital गंग टोक है सिक्किम के current CM प्रेम सिंग तमांग जी है और governor है जो current में वो गंगा परसाद जी है recently which institute implemented समर्थ समर्थ नाप का program recently कौन से institute ने implement किया है तो यह institute है NIT कुरुक्षित्रा जो हरियाना में है और जो यह समर्थ है यह एक e-governance platform है जो की national mission of education in information and communication technology के दुआरा developed किया गया है जिसको short form में NME ICT बोलते हैं और जो ministry इसको operate करती हो है HRD ministry human resource and development ministry सहस्तर सेना दिवसी celebrated हों जो सहस्तर सेना है उसका दिवस कम मना जाता तो यह मना जाता third Saturday of मई next which institute developed light weight carbon form batteries जो light weight जो बिल्कुल कम weight की बिल्कुल हलकी carbon form batteries बनाए गई है वो कौन से संस्थान ने develop की है नाम याद रखेंगे advanced materials and processes research institute भोपाल और जो यह battery है यह जो पुरानी जो हमारी lead acid batteries होती है उनमें lead greed को replace करेंगी next which Indian armed forces organization started tour of duty internship जो tour of duty के नाम से internship शुरू की गई है वो कौन से Indian armed forces ने शुरू की है tour of duty internship Indian army के दुआरा शुरू की गई है और इसके तहित इसमें जो तीन साल की जो यूद से हमारे यंग लोग है वो तीन साल के लिए internship पे जा सकते हैं army में वो officer की तरह भी और soldier की तरह दोनों की तरह काम कर सकते हैं next which cavalry army of Indian army is only cavalry in the world पुछा गया है जो cavalry army होती है जो goods war से ना होती है वो कौन सी army है इंडियन army की कौन सी army है जो सिर्फ एक ही cavalry है जो पूरे world में तो इसका नाम है 61st cavalry army which organization started national migrant information system जो national migrant information system है कौन से जंक्षन ने शुरू किया है तो इसका नाम याद रखेंगे NDMA national disaster management authority और यह जो ministry है वह है ministry of home affairs इसने शुरू किया है current जो home ministry हमारे वो अमित साजी है which institute developed next generation biodegradable metal implants कौन से संस्थान ने जो next generation के biodegradable metal implants है वो develop किये हैं विक्षित किये हैं तो यह नाम याद रखेंगे ARCI Hyderabad जो ARCI है यह 1900 उस्तानों में बना गया इसको international advanced research center for powder metallurgy and new materials भी बोलते हैं जो यह implant sorry implants त्यार किये गए हैं डिवलप किये गए हैं यह iron manganese के alloy का use करेंगे what is the theme of world telecommunication and information society day 2020 जो 2020 का world telecommunication and information society दिवस है उसका theme क्या है तो इसका theme याद रखेंगे connect 2030 और यह day मनाया जाता है यह UNGA ने coin किया था इसको UNGA United Nations General Assembly ने शुरू किया था और यह किस चीज के लिए यह celebrate करने के लिए जो power of telecommunication है और उसकी importance है in building relationships across culture surround the world इसके लिए यह मनाया जाता है next which ministry takes care of PM Ujula scheme जो PM Ujula scheme है योजना है उसकी कौन सी ministry देखरेक करती है तो यह ministry है petroleum and natural gas ministry और current इसके minister है धर्मेंदरा पर्धान जी जो PM Uy योजना है यह 2016 में शुरू की गई थी PM Modi के द्वारा यह शुरू की गई थी इसका जो aim धासुरू में 50 million LPG connection देना जो BPL family की female से हैं उनको what is event board event board नाम का यह क्या चीज है यह तो यह है एक trojan एक trojan है virus का नाम है जो new mobile banking trojan है mobile banking से related एक नया current में trojan है या virus है name of initiative under which there will be educational channel for each class from class 1 to 12 class 1 से 12 तक जो classes है उनके लिए एक educational channel होगा online इस नाम का initiative का क्या नाम है तो इसका नाम है PME Vidya next name of the female robot उस female robot का नाम बताए which will go to space with passengers in Gagnyan Mission जो हमारा Gagnyan Mission है इस रोगा उसमें passenger के साथ जो जाएगा जो यह robot जाएगा तो उसका नाम है वयोम मित्रा जो की इसरो के दुआरा जो जार बीस में डूलप किया गया है और जो को गणयान Mission है वो December 2021 के लिए targeted है scheduled है next तो यहां पर यह हमारे जो मही महा के ग्यारा मही से बीस मही के बीच के questions है वो complete होते हैं आसा करता हूँ यह questions आपको आपके लिए काफी helpful होंगे और यह वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को यहीं पर समाप्ट करते हैं और मिलते हैं next वीडियो में एक अच्छे से टोपिक के साथ थेंक यू